हेलो फेंड्स, हेल्थी लाइफ में आपका स्वागत है आज का हमारा टापिक है अपने इम्यूनिटी पावर को कैसे बढ़ाएं तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे सरीर का इम्यूनिटी पावर मजबूत होना जरूरी है आप सबने देखा यूबा की कई लोग बीमार होते हैं और उन्हें टीक उन्हें में काफी वक्त लगता है और दूसरी तरफ कई लोग बहुत कम बीमार होते हैं तो उनका यह कारण है कि उनकी इम्यूनिटी पावर काफी स्टॉर्ण होती है इसलिए आज हम उन से नुक्सों के बारे में बताने वाले हैं जिनसे आपके इम्यूनिटी पावर मजबूत होगी और हमारे सरीर में चल रही बीमारियां जल्द ही दूर होगी ताकि हम सभी प्रकार के वायरेस से बस सकें अगर हमारी immunity power पजबुत होगी तो काम में भी मन लगीगा और हमें ठकावर बिर्कुल नहीं मैसूस होगी और दिन भर हमारे सरीर में एनर्जी बनी रहेगी तो चलो शुरू करते हैं इम्यूनिटी power बढ़ाने के कुछ घरलू नुक्से जैसा आप 10 गुना तक इम्यूनिटी power बढ़ा सकते हैं तोलसी हमारी इम्यूनिटी power के लिए सबसे ज़्यादा सच्छम होती है हमें दिन भर में कम से कम तोलसी की 3-4 पतिया जरूर खाने चाहिए जो हमारे सरीर के लिए क सबसे पहले पानी को गर्म करें फिर उसमें तुलसी की कुछ पतियां मिलाएं और साथ में नेवू निचोड़ें सहद मिलाकर फिलें इसका सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी power बहुत ही जादा बढ़ जाएगी तुलसी के बाद आती है हल्दी हल्दी भी हमारे इम्यूनि के मिलाकर पिलें जो हमारे सरीर के लिए बहुत ही लावदायक होगा हल्दी का दूद पीने से हमारी इम्यूनिटी पावा श्रौंग होती है इसके साथ हमारे जोड़ों का दर्थाकार मानस्पेशियों में सोजन को कम करने में सहर्था करता है इसके अलामा आता है कि विफल संत्रा, मुशम्मी, पपीता, और नास्पत्ति या सभी फल हमारी इम्यूनिटी पावा पढ़ाने में कारगर्थ हैं क्योंकि इन सभी में अधिक मात्रा में विटामिन पाया जाता है जो हमारे सरीर के लिए लवदायक होता है या सभी फल खाने से हमारा सभी स्वस्त होगा कभी भी कमजोरी महसूस नहीं होगी दिन पर हमारे सरीर में इनर्जी बनी रहेगी फिर इन सभलों के बाद आती है दही दही भी हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में सच्छम है यूँकि इसमें परपुन मात्रा में पोश्ट अपतर तुपाया जाते हैं जो हमारे सरीर के लिए गाफी लावदायक है दही हमें दिन भर में दो टाइम जरूर खाना चाहिए इससे हमारे सरीर में इनर्जी बनी रहेगी आलस भी दूर होगा तो यह सब थे इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए कारगत नुसके और ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक शेयर कमेंट करना न भूले धन्यवाद